एक टाइम पर देश में मराथा ऐसी ताकत थे जो दिल्ली की गद्धी को संभाल सकते थे भारत के महान योद्धाओं में मराथाओं की अलग पहचान रही है छत्रपते शिवाजी महाराच से लेकर उनके बेटे संभाजी और आगे चलकर बाला जी बाजी राओ की कहानिया आप सब ने सुनी होगी लेकिन दोस्तों कभी आपने सोचा है कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि कमजोर मुगलों के बाद ताकत पर मराथों की जगह पर अंग्रेश इस देश की सत्ता पर काबिस हो गए मराथों में वो कौन सा ऐसा गद्दार था जो उनके खत्म होने का जिम्मेदार था आज के इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि भारत का इतना बड़ा मराथा सामराजी आखिर कहां मात खा गया तो वीडियो को इन तक जरूर देखिएगा क्योंकि अपना इतिहास नहीं जानोगे तो खुद को कैसे पहचानोगे दोस्तो मराथा सामराजी के पतन की शुरुवात होती है 1761 के बाद से इस साल हुई थी पानीपत की तीसरी लड़ाई ये जंग हुई थी अफगान लड़ाके एहमद शाहबदाली और सदा शीवराओ भाव के बीची इस जंग ने दोस्तो मराथों की शक्ती को लगभग आधा कर दिया था मराथों के कई बड़े सरदार इस जंग में मारे गए थे तब मराथों के पेशवा यानि की पीम थे बालाजी बाजी राओ मराथों की पानीपत में हार और अपने करीबी लोगों को खो देने के दुख में 1761 में ही उनकी मौत हो गई इस वक्त तक दोस्तों मराथों की टककर अंग्रेजों से नहीं हुई थी तो जब बाला जी बाजी राओ की मौत हुई तो उनके बाद पेशवा बने माधाव राओ ये बाजी राओ के बेटे थे माधाव राओ काफी समझदार थे जल्दी ही उन्होंने मराथा सामराजी को फिर उसी जगह पर पहुचा दिया जहां पानी पत्की लड़ाई से पहले हुआ करता था माधाव राओ की ताकत दोस्तों इतनी बढ़ गई थी कि उन्होंने अंग्रेजों को मुगल बादशाह शाहालम की प्रोटेक्शन से हटा कर अपनी प्रोटेक्शन में ले लिया था इस तरह दोस्तों दिनली पर परदे के पीछे से मराथों का कबजा हो गया था लेकिन उनके इस काम ने अंग्रेजों को मराथों के प्रती सतर्क कर दिया था अब दोस्तों देखा जाये तो मराथों की सबसे बड़ी प्रोब्लम थी उनकी किसमत उनकी किस्मत बहुत खरात थी, पहले पानीपत की तीसरी लड़ाई में वो हारे जिससे उनकी ताकत खत्म हो गई उसके बाद जब माधव राओ ने मराथों को मजबूत किया ही था, तभी 18 नवंबर 1772 को उनकी भी अचानक मौत हो गई अब माधव राओ की कोई संतान नहीं थी, इसलिए उनके भाई नारायन राओ गद्धी पर बैठे यही वो वक्त था दोस्तों जब मराथों में एक ऐसी कलह पैदा हुई, जिसने आगे चलकर मराथों को खत्म करने में बहुत बड़ा रोल निभाया दोस्तों नारायन राओ के चाचा थे राघोबा, पूरा नाम था रगूनात राओ, राघोबा हमेशा से पेश्वा बनना चाहते थे और नारायन राओ उनके रास्ते का काटा थे तेरा के 1773 के दिन रागोबा ने अपनी पत्नी के साथ मिलकर नारायन राव की हत्या कर दी और खुद को घोशित कर दिया मराथो का पेश्वा लेकिन मराथा सरदार दोस्तो नारायन राव के वफादार थे इसलिए उन्होंने नाना फर्नवीश के नेत्रित में विरोध किया उन्होंने बारावाई संसत बनाई और नारायन राव के बेटे सवाई माधव राव को पेश्वा घोशित कर दिया इसके साथ ही उन्होंने रागोबा को पकड़ने का भी आदेश दिया फिर दोस्तों मराथो रागोबा के बीच में लडाई भी हुई 1774 में इसमें मराथा सरदार जीत गए और हार कर रागोबा पहुँच गए मराथों के सबसे बड़े दुश्मन यानि अंग्रेजों के पास मराथा सामराज के अब अंत की शुरुवात हो चुकी थी रागोबा अपने ही भाईयों के साथ गदारी करके मराथों की पतन की शुरुवात कर चुके थे यह कैसा हुआ अभी आपको पता चल जाएगा दोस्तों रागोबा ने भाग कर अंग्रेजों से मदद मांगी अंग्रेज भी इसी बात का इंतजार कर रहे थे उन्हें लूप होल मिल गया था मराथा सामराज के अंदर 6 मार्च 1775 को रागोबा और अंग्रेजों के बीच सूरत की संधी हुई जिसमें अंग्रेजों ने कहा कि वो पेशवा बनने में रागोबा की मदद करेंगे इसी संधी की वज़े से 1775 में दोस्तों पहला एंग्लो मराथा वोर हुआ इसमें रागोबा की मदद अंग्रेजों ने की लेकिन 7 साल तक चली इस लड़ाई को अंग्रेज हार गये हार के बाद सालबाई की संधी हुई अंग्रेज मानने को मजबूर हुए कि माधव राव नारायन ही असली पेशवा है अब दोस्तों ये था पहला एंग्लो मराथा यूद ये यूद शायद नहीं होता लेकिन रागोबा की वजह से मराथे अंग्रेजों से भीड़े और इसका खामियाजा आगे आने वाले कई सालों तक मराथों ने भुखता अब दोस्तों ये कहानी का पहला हिस्सा है आगे की कहानी समझने के लिए शौर्ट में बता देता हूँ कि छत्रपती शिवाजी महराज के बाद मराथों का पूरा संग बदल चुका था अब इस संग में एक होते थे पेशवा जो की पीम की पोस्ट होती थी इसके बाद चार राजाओं का संग मिलकर इसे चलाता था इसमें बड़ोदा के गायकवार थे इंदौर के होलकर थे उज्जैन के सिंधिया और नागपुर के भोसले थे जो की मराथा सामराज को मिलकर इन्हें ही मराथा सरदार भी कहा जाता था और आगे चलकर दोस्तों इन्ही मराथा सरदारों में फूट पड़ गई अब अभी तक आपको ये समझ आ गया होगा कि मराथों में फूट पर चुकी थी लेकिन उस वक्त पर इस फूट को बढ़ने से बचा लिया नाना फड़नवीस ने करीब 20 सालों तक मराथों के वीच में उनकी वज़े से शान्ती बनी रही इस वरा नाना फड़नवीस मराथा संग की देख रेक करते थे साल 1796 में पेशवा माधव राव दोतिय की मृत्ति हो गई इसके बाद बाजी राव दोतिय पेशवा बने वो रागोबा के ही पुतर थे लेकिन वो बिलकुल भी काबिल पेशवा नहीं थे इस बीच पेशवा बाजी राव दोतिय से युद्ध किया फिर 1802 में दोनों के बीच जो युद्ध हुआ उसमें पेशवा हार गए घमराकर बाजी राव दोतिय भी भाग कर रागोबा की तरह ही अंग्रेजों के पास बसीन चले गए यहाँ पर उन्होंने लॉर्ड वेलेजली से अच्छा मौका था उन्होंने शर्ट रखी कि अगर पेशवा सहायक संधी अपना ले तो उन्हें फिर से पेशवा बनाने में अंग्रेज मदद कर सकते अब दोस्तों मजबूरी में पेशवा ने शर्ट मान ली और 31 दिसंबर 1802 को पेशवा और कंपनी के बीच बसीन की मतलब था कि पेशवा को अपने स्टेट में एक पर्मानेंट ब्रिटिश आर्मी रखनी थी और उसका खर्चा भी राजा को उठाना था ये एक तरह से अंग्रेजों की चाल थी जिसे पेशवा उस समय समझ नहीं सके इसके बाद दोस्तों 1803 में ही दूसरा एंग्लो मराथा और शुरू हुआ इस लड़ाई में अंग्रेजों की जीत हुई पेशवा बाजी राओ कून की गद्धी मिल गए फिर 1806 में राजपुर घाट की संधी हुई इस संधी से अंग्रेजों ने मराथों की ताकत को कमजोर भी कर दिया और उनमें फूट भी डाल दे लूर्ड व पहाने से मराथों को हटाना चाह रहे थे इस पीच पेशवा बाजी राओ भी बसीन की संधी से तंग आ चुके थे और सिंधिया और होलकर के साथ मिलकर वो अंग्रेजों के खिलाफ अब प्लैनिंग करने लगे थे अब ये सब चल रहा था दोस्तों कि एक घटना ने पूर का एलान कर दिया इस बार मराथों के पास अंग्रेजों से बड़ी सेना थी नौमर 1817 में तीसरा और आखरी एंग्लो मराथा वार शुरू हो गया इस जंग में मराथा सरदार मिलकर लड़े लेकिन वो अंग्रेजों से पार नहीं पासके होलकर वंच ने महीत पूर में साथ मंद सौर की संधी की गई इस लड़ाई में हार के बाद दोस्तों बाजी राव दुतिय साउथ इंडिया भाग गया अब अंग्रेजों को लगा कि कहीं दोबारा वो विद्रोह ना करते इसलिए इस इंडिया कंपनी ने और बड़ी सेना को पूना बुला लिया फरवर दोस्तों तीसरे एंग्लो मराथा युद्ध में मराथों की फाइनल हार थी अंग्रेजी कंपनी ने पेश्वा के पद कोहीज के बाद खत्म कर दिया बाजी राव दोतिये को उनके सामराज से अंग्रेजी कंपनी ने बाहर निकाल दिया और कानपुर के पास बिठूर अब दोस्तों आपको क्या लगता है कि मराथा खुद ही अंग्रेजों की शरण में अगर नहीं गए होते तो क्या ये युद्ध होते और क्या मराथा सामराज भारत का अगला सामराज होता मुगलों के बार अपनी राहे में कॉमेंट में जरूर बताईएगा वीडियो को कर नेवादे.